इस वक्त की बड़ी खबर जापान से जहां वाकायामा में बम धमाका हुआ है स्मोक बम से हमला किया गया है PM किशिदा की रैली में ये धमाका किया गया है इस वक्त की बड़ी खबर जापान से जहां रैली में धमाका हुआ है पताई जा रहा है पीम किशिदा की रैली वहां निकाली जा रही थी और इसी दौरान धमाका महाँ पर हो गया स्मोक बम से महाँ पर हमला किया गया है पीम किशिदा को सुरक्षित निकाल लिया गया पुलिस मौके पर पहुचिया रेक शक्स को इस मामले में पकड़ा गया है लेकी जांश परताल जारी है तो ये बड़ी अपडेट जहां पर जापान के प्रधान मंत्री फूमियो किशिदा की रेली का आईजिन किया जा रहा था और इसी दोरान रेली में धमाका किया गया स्मोक बम से हमला कर दिया गया रहत की बात की पीम पुमियो किशिदा को सुरक्षित निकाल लिया गया और पुलिस ने एक व्यक्ति को इस मामले में पकड़ा है प्राण किशिदा को साथ अरी लिया में पुलिस ने प्टेश सक्षित पार लिया खुलिस इसे हिसी ने लिया गया रहान बादेश सुरक्षित नेरी बादेश माते कि रहा है